Hello friends, स्वागत है आपका अपने YouTube channel iStudy में। जैसा कि मैं आपको CET की जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है इवनिंग शिफ्ट और मॉर्निंग शिफ्ट का, दोनों के ही आंसर की बता चुका हूँ। 5 नवंबर को ये एग्ज़ाम हुआ था, 5 नवंबर को मॉर्निंग इवनिंग शिफ्ट का। तो इवनिंग शिफ्ट की कुछ आंसर की रह गई थी कुछ सेक्शन की, जो कि मैथ्स, रीजनिंग, इसके अलावा जनरल अवेयरनेस, कंप्यूटर और साइंस के कुछ क्वेश्चन रह गए थे, तो वो इस वीडियो में मैं आपको सारे बताने वाला हूं। इसके अलावा आप मेरे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, वहां पर मैंने उनके जो कंप्लीट सॉल्यूशन है, जो मॉर्निंग शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ था CET का, उसका भी एक कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने अपलोड कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे। और रिक्वेस्ट है कि बहुत ही छोटा सा एक यूट्यूब चैनल है, आपके सपोर्ट से थोड़ा सा इसको मैं ग्रो कर पाऊँगा। तो आइए, पहला जो क्वेश्चन है, मैथ्स के क्वेश्चन बता रहा हूँ। सबसे पहले डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। इनको मैंने खुद से सॉल्व करके जब इनके जो है आंसर की निकाली है प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट दे करके, और तभी जो है वीडियो थोड़ा सा मैं डिले से अपलोड कर रहा हूँ। तो इसका जो फर्स्ट का हो जाएगा 4। सेकंड क्वेश्चन, इसका जो सही आंसर है वो है 29.16 लीटर। आप अपने अपने आंसर बस मैच करते चलें। थर्ड का हो जाएगा ऑप्शन 13। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ऑप्शन सेकंड 16 सही है। फिफ्थ क्वेश्चन का है ऑप्शन थर्ड -2। सिक्स्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा it would be -126। Seventh question का option 3 will be the correct answer. Eighth question है, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सेकंड। नाइन्थ क्वेश्चन, इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकंड 1,70,000 रुपये। 10वां क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा 40 वर्ग सेंटीमीटर। 11वां क्वेश्चन, इसका जो सही आंसर है वो है 2 घंटे। 12वां क्वेश्चन, इसका सही आंसर आएगा सॉल्यूशन के बाद ऑप्शन थर्ड 4। 13वां क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा option third. 14th question, option first will be the correct answer. Option fourth of 15th question will be the correct answer.
इसके बाद साइंस के क्वेश्चन है। साइंस के क्वेश्चन में जो ये पूछा है कि यौगिक के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है, तो only A and C, A and C these are correct statement, तो ऑप्शन 4 इसका हो जाएगा। इसका थोड़ा सा मुझे अभी डाउट है, I can not से कि भाई कौन सा इसका सही आंसर है। 18th question में पूछा है 68वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में फीचर फिल्म श्रेणी में किस फिल्म को सामाजिक मुद्दों पर बनी सर्वश्रेष्ठ फिल्म घोषित किया गया? नेशनल जो 68th national film fair awards हुए थे उनमें best film on social issues, तो ये थी फ्यूनरल, एक मराठी ये मूवी है। Demographic transition, a concept development by Frank Notestein in 1945, describe the relationship between economic development. तो इसका जो सही आंसर होगा ये हमें डेथ एंड बर्थ रेट के बारे में बताता है। सामान्यतः निम्न में से किसे भूमंडलीकरण का परिणाम नहीं माना जाता? नोट वाला क्वेश्चन है। Not be ordinarily considered an outcome of globalization, तो इसका जो टैरिफ बैरियर्स नहीं होगा। छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र में निम्न में से कौन सा उद्योग अधिकांशतः संकेंद्रित है? तो ज़्यादातर जो वहाँ है iron and steel industries. Nataraj की मूर्ति वैसे ज़्यादातर सबने देखी होगी। Is a bronze sculpture in a dance position associated with, और ये किससे जुड़ी हुई है? ये जुड़ी हुई है शिवा से। इसके बाद कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चन थे। When is the built in exception import error raised, तो ये जब होता है it is raised when the request module definition is not found. Which of the following is not a database, इसमें पूछा है कि not a database management system कौन सा नहीं है, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है। उस नेटवर्क टोपोलॉजी को क्या कहेंगे जहां पर हर एक संवाद उपकरण का एक केंद्रीय नोड से जुड़ा होता है? Where each communicating device is connected to a central node, it is called star topology. इसका जो सही आंसर होगा that will be read only memory. Read only memory is not an example of secondary memory. Read only memory जो होती है ये प्राइमरी मेमोरी होती है, प्राइमरी ना कि सेकेंडरी। जो रोम है वो आपकी जो है सेकेंडरी होती है, रोम होती है ना कि, सॉरी रोम आपकी है सेकेंडरी मेमोरी। हाँ, Sorry not example, इसका सही आंसर है रीड ओनली मेमोरी, नहीं है, ये फर्स्ट होती है। भारत के संविधान का अनुच्छेद 395 जो संविधान का अंतिम अनुच्छेद भी है, निम्न में से किसके बारे में प्रावधान बताता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा, ये बताता है repeal of the Indian Independence Act 1947। A tryst with destiny, नियति के साथ साक्षात्कार, भारत की आज़ादी की एक प्रसिद्ध भाषण है जिसे भारत की संविधान सभा के निम्न में से किस सदस्य ने दिया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने इसको दिया था। The study of writings engraved on hard surface such as stone or metal is called epigraphy. मतदाता जंक्शन के बारे में पूछा है तो ये जो है मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा एक जागरूक बनाने के लिए एक रेडियो श्रृंखला है। निम्न में से कौन सा शब्द, अच्छा ये तो हिंदी के मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, वैसे इसका आंसर शिवानी है। और इसके बाद जो बाकी रिमेनिंग सेक्शन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ रीजनिंग के। आपको बता दूँ कि हिंदी के मैं ऑलरेडी अलग से वीडियो और इंग्लिश की भी अलग से ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। हाँ, तो ये क्वेश्चन जो है रीजनिंग के आए थे, तो इनका जो सही आंसर होगा वो होगा, इसका सही होगा ऑप्शन थर्ड, केवल फर्स्ट और सेकंड जो है इसका आंसर निकलते हैं। मैं आपको सॉल्व करके नहीं बता रहा क्योंकि मैं ऑलरेडी सॉल्व करके जब ही इनकी जो आंसर की बता रहा हूँ, अदरवाइज जो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। इन एनी केस किसी को डाउट है तो जो आपके वैल्यूएबल कमेंट्स हैं आप वो सजेस्ट कर सकते हैं। 87 का हो जाएगा फोर्थ। 88 का इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन 1 चाचा। 89 क्वेश्चन का हो जाएगा 4197। 90 क्वेश्चन है जो, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 4 100 रुपीज़। 91 का सेकंड फ्रेंड, क्योंकि एफ तो कहीं दिया, सॉरी दे तो रखा है बट इसमें ये बनेगा नहीं क्योंकि एन नहीं दे रखा है इसमें।
92 का क्वेश्चन जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन 4। और आखिरी कुछ क्वेश्चन बचे हैं। 93 का सही आंसर जो होगा, जब उनको अरेंज करेंगे तो मोबाइल बनेगा, मोबाइल। 94 इसका जो सही आंसर होगा वो होगा भिन्न पूछा है तो बंगाल की खाड़ी, क्योंकि बाकी सब तो महासागर सागर हैं, ये खाड़ी है। 95 का जो सही आंसर होगा वो होगा पुष्प गुलदस्ता। इसमें पूछा है 11 का स्क्वायर 121, 25 का स्क्वायर 625 माइनस 1, यहाँ पर 11 का 121 माइनस 1, फिर इस तरह से 624। और लास्ट के चार क्वेश्चन हैं। 97 का जो सही आंसर होगा वो होगा ए एंड ई। 98 का सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। 99 का जो सही आंसर होगा 1/27 और लास्ट क्वेश्चन ऑप्शन थर्ड 70। उम्मीद करता हूँ सभी बच्चों का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा और जिनका 6 नवंबर को मॉर्निंग इवनिंग में, यानी कि आज किसी का अगर पेपर है तो मेरी तरफ से best of luck, best wishes. Thank you, thanks for watching.